नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री Narendra Modi और Rahul Gandhi को बहस के लिए यानी डिबेट के लिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के पूर्व जजेस द्वारा पत्र लिखा गया है। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने, प्रधानमंत्री Narendra Modi और कांग्रेस नेता Rahul Gandhi को सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के पूर्व जजों ने पत्र लिखा है और इस पत्र में उन्होंने उन दोनों को निमंत्रण दिया है, आमंत्रित किया है डिबेट करने के लिए। और इसके पीछे का कारण उन्होंने पत्र में बताया है कि लोकतंत्र भी बचा रहे, साथ ही साथ लोग जो हैं उन्हें क्लैरिटी हो सके कि कौन सच बोल रहा है कौन झूठ, क्योंकि जब दोनों के बीच डिबेट होगी तो फिर आम जनता समझ पाएगी कि कौन सही है और कौन गलत है। तो ऐसे में क्या है ये पूरा माजरा, आइए विस्तार से जान लेते हैं। देश के जाने माने लोगों ने प्रधानमंत्री Narendra Modi और कांग्रेस के नेता Rahul Gandhi को एक सार्वजनिक बहस के लिए आमंत्रित किया है। इस पहल का मकसद है जनता को दोनों पक्षों के विचार सीधे सुनने का मौका मिले और यह खुद तय कर सके कि कौन सही है कौन गलत है। आपको इससे पहले बता दें कि कमेंट में लोगों का तो ये भी कहना है कि एक तरफ देश के प्रधानमंत्री हैं तो उनकी क्वालिफिकेशन अलग है, उन्होंने एक सीएम के तौर पर शुरुआत की, मुख्यमंत्री के तौर पर शुरुआत की, प्रधानमंत्री के तौर पर अब काम कर रही हैं, दो बार से प्रधानमंत्री हैं। तो ऐसे में प्रधानमंत्री के साथ जो डिबेट करने के लिए जिस व्यक्ति को बुला रहे हैं, आखिर उसकी क्या जो है क्वालिफिकेशन है जो कि प्रधानमंत्री के साथ बैठकर वो डिबेट करे। ऐसा कमेंट सेक्शन में लोग लिख रहे हैं, क्योंकि लोगों का मानना है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi और Rahul Gandhi का डिबेट का कोई मतलब ही नहीं बनता है, क्योंकि ये विपक्ष है, उनका काम ही है आरोप लगाना। ऐसे में देश का प्रधानमंत्री जो है वो किसी भी के साथ कैसे बैठ के डिबेट कर सकता है। अब यह न्योता सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश Madan B Lokur, Delhi high court के पूर्व न्यायाधीश एपी शाह और वरिष्ठ पत्रकार एन राम ने दिया है। इन हस्तियों का मानना है कि देश के दो प्रमुख नेताओं के बीच खुली बहस से कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर स्पष्टता आएगी और जनता को सही जानकारी मिलेगी। इस सार्वजनिक बहस से जनता को कई फायदे होंगे। वे दोनों नेताओं के विचारों को सीधे सुनकर तय कर पा सकेंगे कि किसे अपना समर्थन देना चाहिए। इससे राजनीतिक जागरूकता भी बढ़ेगी और लोग ज्यादा जानकारी के साथ वोट डाल सकेंगे। अब देखना यह है कि क्या प्रधानमंत्री Narendra Modi और Rahul Gandhi इस बहस के लिए तैयार होते हैं या नहीं। अगर ऐसा होता है तो यह भारतीय राजनीति में एक ऐतिहासिक घटना होगी और लोकतंत्र को मजबूत करने की दिशा में एक बड़ा कदम होगा। पूर्व न्यायाधीशों और पत्रकार का कहना है कि गैर पक्षपातपूर्ण और गैर व्यावसायिक मंच पर सार्वजनिक बहस से नागरिकों को बहुत लाभ होगा और लोकतांत्रिक प्रक्रिया मजबूत होगी। यह जोड़ा गया कि यह अधिक प्रशंसक है क्योंकि हम दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र हैं और पूरी दुनिया हमारे चुनाव पर उत्सुकता से नजर रखती है। इसलिए इस तरह की सार्वजनिक बहस न केवल जनता को शिक्षित करके बल्कि एक स्वस्थ और जीवंत लोकतंत्र की सच्ची छवि पेश करने में एक बड़ी मिसाल कायम करेगी।
इसमें कहा गया कि रैलियों और सार्वजनिक संबंधों के दौरान भारतीय जनता पार्टी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस दोनों के सदस्यों ने हमारे संवैधानिक लोकतंत्र के मूल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे। पत्र में कहा गया कि प्रधानमंत्री ने आरक्षण, आर्टिकल 370 और धन पुनर्वितरण पर कांग्रेस को सार्वजनिक रूप से चुनौती दी है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने संविधान से संभावित विरूपण, चुनावी बॉन्ड योजना और चीन के प्रति सरकार की जो है प्रतिक्रिया पर प्रधानमंत्री से सवाल किया है और उन्हें सार्वजनिक बहस की चुनौती भी दी है। दोनों पक्षों ने अपने अपने घोषणा पत्रों के साथ साथ सामाजिक न्याय की संवैधानिक रूप से संरक्षित योजना पर उनके रुख के बारे में एक दूसरे से सवाल पूछे हैं। हालाँकि पत्र में दोनों ओर से सार्थक प्रतिक्रिया की कमी को लेकर चिंता व्यक्त की गई है। इससे यह सुनिश्चित करने में महत्व पर जोर दिया गया है कि जनता आज की डिजिटल दुनिया में बहस के समय पहलुओं के बारे में अच्छी तरह से शिक्षित है, जो गलत सूचना और हेरफेर की विशेषता है। इस उद्देश्य से न्यायमूर्ति लोकूर और शाह ने एन राम के साथ मोदी और गांधी के प्रमुख चुनावी मुद्दों पर इस बहस में भाग लेने का अनुरोध किया, जिसमें सुझाव दिया गया कि स्थान, अवधि, मॉडरेट और प्रारूप पर पारंपरिक रूप से सहमति होनी चाहिए। उन्होंने किसी भी नेता के लिए यह विकल्प भी प्रस्तावित किया है कि यदि वे भाग लेने में असमर्थ है तो वो एक प्रतिनिधि को नामित कर सकते हैं। यानी साफ तौर पर उन्होंने कहा कि अगर कोई दिक्कत हो या फिर अगर वो भाग नहीं लेना चाह रहे हों या फिर अगर उनके पास समय जो है उपलब्ध नहीं हो, क्योंकि लोकसभा चुनाव का इस वक्त माहौल है, काफ़ी ज़्यादा चुनावी प्रक्रिया चल रही है, काफ़ी ज़्यादा बिजी शेड्यूल चल रहा है, हर जगह जनसभाएं हो रही है, जनसभा को लोग संबोधित कर रही हैं, तो ऐसे में उनका ये भी कहना है कि अगर वो नहीं आ सकते हैं तो अपने अपने तरफ से एक प्रतिनिधि को नामित करके भेज सकते हैं और उन प्रतिनिधि के बीच में कई सारे जो मुद्दे हैं उन्हें लेकर जो है बहस की जा सकेगी। यानी साफ तौर पर इस डिबेट के लिए वो कह रही हैं कि डिबेट होना ज़रूरी है, लोकतंत्र के लिए भी ज़रूरी है और ताकि लोगों को काफ़ी सारी चीज़ें जो है क्लियर हो सके, लोगों को पता चल सके कि किस तरीके के जो सिचुएशंस हैं इस वक्त देखने के लिए मिल रही हैं। और इन सभी को देखते हुए जो है उन्होंने पूरा पूरा प्रयास किया है कि इस चीज़ का ध्यान रखा जाए, इस चीज़ के बारे में भी पूरी जानकारी दी जा सके और ये पता लग सके लोगों को कि जो ये आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं कई सारे मुद्दों पर, चाहे वो आर्टिकल 370 हो या फिर राम मंदिर हो या कई सारे मुद्दे रहते हैं। अब इन मुद्दों पर अगर साथ बैठ के वो डिस्कस करते हैं, साथ बैठ कर जो चीज़ें करते हैं, बात करते हैं, तो लोगों को एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी कि सही है या गलत। लेकिन लोग कमेंट सेक्शन में इस डिबेट के बाद से खुश नज़र नहीं आए। लोगों का कमेंट सेक्शन में तरह तरह का रिएक्शन देखने के लिए मिला।
ज़्यादातर लोग क्वालिफिकेशन की बात करते नजर आए। ज़्यादातर लोगों ने ये कहा कि देश के प्रधानमंत्री आखिर एक नॉर्मल जो है आखिर इस तरीके से किसी के साथ भी कैसे डिबेट कर लेंगे, क्वालिफिकेशन की भी बात है, एक्सपीरियंस की भी बात है। तो अब यहाँ पर ऑप्शन भी है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये कह रही है कि एक एक प्रतिनिधि का को ही नामित जो है ना नामित कर दें, एक एक प्रतिनिधि को ही भेज दें कि जो प्रतिनिधि जो है इस पर बहस कर सके। अब ये जैसा कि हमने आपको बताया कि सुप्रीम कोर्ट के तीन जज है, justice Madan Lokur, justice A P Shah और पत्रकार जो है आ, एन राम, इन लोगों ने ही जो है ये आमंत्रण भेजा है और ये प्रधानमंत्री Narendra Modi और साथ ही साथ Rahul Gandhi को भेजा गया। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि ये आमंत्रण भेजने का कोई फर्क, कोई प्रभाव जो है वो पड़ता है कि नहीं। इन नामांकन भेजने के बाद क्या मोदी या फिर जो है Rahul Gandhi के लिए जो डिबेट की बात कही जा रही है, क्या वो खुद आते हैं या अपने प्रतिनिधियों को भेजते हैं, क्या होता है, ये देखना आने वाले समय में बेहद ज़्यादा दिलचस्प होगा। क्योंकि डिबेट की जब बात होती है, बहस की जब बात होती है, सारी चीज़ें जब कही जाती है, तो ऐसे में स्पष्ट तौर पर जो है कहीं ना कहीं पूरी स्थिति जो है देखने के लिए मिल रही है। अब ऐसे में लोगों के दिमाग में जो चीज़ है वो यही है कि इस बहस में क्या वो शामिल होंगे, इस बहस का क्या पार्ट वो बनेंगे, क्या वो आते हैं, क्या डिबेट की जाएगी। कई सारे सवाल हैं जिनके जवाब जो है नहीं मिल पाए हैं और इन सवालों के जवाब जो है छिपे हुए हैं कि आखिर कि आखिर इसमें क्या कुछ देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि कई सारे आरोप प्रत्यारोप लगे रहते हैं। तो ऐसे में अगर दोनों डिबेट करते हैं, आमने सामने आते हैं, तो कई सारी चीज़ें क्लियर होगी। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि कौन इसे स्वीकार करता है, या फिर अगर एक जो है कह भी रही है कि अगर एक प्रतिनिधि को भेज सकते हैं, तो अगर ये नहीं आते हैं तो इनकी तरफ से जो प्रतिनिधि है वो आखिर कौन होगा। तो ऐसे में इस मामले से लेकर जो भी रहेगी अपडेट उससे हम आपको रखेंगे अपडेटेड। फिलहाल के लिए हमने आपको ये जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मामला क्या है, किस तरीके से हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जजेस और एक पत्रकार ने Rahul Gandhi और देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi को एक पत्र भेजा है। इस पत्र में उन्होंने आमंत्रण भेजा है। आमंत्रण उन्होंने भेजा है कि दोनों लोगों को उन्होंने डिबेट के लिए बुलाया है ताकि दोनों लोग डिबेट कर सकें। और इसके पीछे का उन्होंने कारण बताया है कि ये डिबेट अगर वो करते हैं तो लोगों के दिमाग में कई सारे जो सवाल है वो क्लियर हो जाएंगे और लोग खुद डिसाइड कर सकते हैं कि क्या वो सही है या फिर वो गलत है। तो ऐसे में अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।